आज की हमारी रेसिपी है ठंडई। गर्मी में ठंडई जो है, ठंडक देने वाला एक हेल्दी ड्रिंक है और ठंडई के बिना होली भी अधूरी है। तो हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में और फिर से हाजिर हूँ मैं आपके लिए नई रेसिपी के साथ। तो चलिए आज हम ठंडई बनाते हैं। जनरली ठंडई जो है दूध और भांग को मिलाकर बनाया जाता है, लेकिन आज हम बिना भांग के बनाएंगे। तो चलिए इसे हम फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो ठंडई बनाने के लिए पहले हमें मसाला तैयार करना होगा। तो ये हम instant thandai बना रहे हैं। तो पैन को रखा है मैंने गैस पे और इसमें डाला है वन फोर्थ कप काजू। इसी के साथ डालेंगे हम बादाम और पिस्ता। तो तीनों को हम सेम अमाउंट में रखेंगे, यानी वन फोर्थ कप काजू है, वन फोर्थ कप बादाम है और वन फोर्थ कप पिस्ता है। तो नट्स को हमें बस हल्का गर्म करना है, इसे रोस्ट नहीं करना है। हल्का गर्म करने से होगा ये कि इसमें जो नमी है वो निकल जाएगी और फिर जब हम इसे पीसेंगे तो ये आसानी से पिस जाएगा। तो इसी के साथ इसमें हम डालेंगे डेढ़ बड़ा चम्मच सौंफ। तो सौंफ ठंडी में एक अच्छा फ्लेवर तो देगा ही, इसके साथ हमारी बॉडी को ठंडक भी देगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे डेढ़ बड़ा चम्मच मिलन सीड। आप इसकी जगह पे खीरे का बीज भी यूज़ कर सकते हैं। और अब डालेंगे हम दो बड़ा चम्मच पॉपी सीड यानी पोस्तो दाने। तो इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो अगर पैन ज़्यादा गर्म हो तो गैस को ऑफ कर दें। और अब इसमें डालेंगे हम पंद्रह पीस इलायची के और इसी के साथ डालेंगे पंद्रह दाने काली मिर्च के, इससे थोड़ा तीखापन आएगा, और पाँच पीस लौंग के। और यहाँ मैंने डाला दो इंच दालचीनी का टुकड़ा। देखिए नट्स बस हल्के गर्म है, इसे हाथ से मैं आसानी से छू पा रही हूँ, इसे ज़्यादा गर्म हमें नहीं करना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे रोज़ पेटल्स यानी गुलाब की पंखुड़ियाँ। ये मार्केट में तो इसलिए अवेलेबल है, लेकिन घर पर भी इसे आप आसानी से बना सकते हैं। तो गुलाब की पंखुड़ियों को अलग करके और छाँव में यानी घर में सुखाएं, एक से दो दिन में सूख कर ड्राई हो जाता है। तो ये है जायफल यानी नटमेग। तो इसका हमें आधा छोटा चम्मच पाउडर डालना है। मैं यहाँ ग्रेट कर कर डाल रही हूँ। तो इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, ये ज़रूर डालें। इससे थोड़ा थोड़ा ना भांग जैसा फ्लेवर आता है। अगर नटमेग को यानी जायफल को गुलाब जामुन में डालेंगे ना तो भी उसका टेस्ट ना डिफरेंट आएगा। तो आप उसे गुलाब जामुन में डालकर ज़रूर ट्राई करें। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा केसर। अगर आप केसर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो थोड़ा सा ऐड करें हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर डालने से होगा ये कि वो केसर के टेस्ट को बैलेंस करेगा और हमारी ठंडाई को एक अच्छा कलर देगा। इसके साथ हमारी बॉडी की इम्यूनिटी पावर को भी इंक्रीज़ करेगा। तो नट्स को मैंने इतना ही गर्म किया है कि इसे आसानी से मैं छू पा रही हूँ, ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है इसे हमें। तो देखिए इसकी नमी निकल चुकी है। अब इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो जैसे इसमें हवा लगेगा ना, सब में क्रंच आ जाएगा। इसे पूरी तरह से ठंडा होने के बाद हम ग्राइंड करेंगे, क्योंकि अगर गर्मा गर्म ग्राइंड करेंगे ना तो नट्स और मसाले अपना तेल छोड़ देंगे। तो देखिए ठंडा हो चुका है, पत्तियों में क्रंच आ गया है, देख रहे हैं ना। अब इसे हम डालेंगे मिक्सी जार में।
तो इसे ग्राइंड करते समय भी हमें ध्यान रखना है कि कंटिन्यू नहीं चलाना है। एक बार घुमाएँ, फिर मिक्सी को बंद कर दें, फिर से घुमाएँ, इस तरह से करके तब इसका पाउडर तैयार करें। अगर कंटिन्यू चलाकर इसका पाउडर तैयार करेंगे ना तो मसाले गर्म हो जाएँगे और अपना तेल जो है छोड़ देंगे। तो इसी के साथ इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ ताकि हमारी ठंडाई का कलर अच्छा आए, केसर से उतना कलर नहीं आएगा। तो लीजिए, ये तैयार है हमारा instant thandai masala. इसमें अगर छोटे टुकड़े नज़र आएँ तो मसाले को स्ट्रेनर से छान लें और टुकड़ों को फिर से ग्राइंड करके उसका पाउडर तैयार कर लें। तो ये हमारा thandai masala एक है, मगर इससे आप बहुत सारी रेसिपी बना सकते हैं। जैसे दूध को गाढ़ा करके इसे मिक्स करें तो आपका ठंडाई रबड़ी तैयार हो जाएगा। दूध में मिक्स करके आइसक्रीम जमाएँ तो ठंडाई आइसक्रीम हो जाएगा और खीर में मिलाकर बनाएँ तो ठंडाई खीर बन जाएगा। अब बनाते हैं ठंडाई। तो ठंडाई बनाने के लिए मैं सेम मिक्सी जार में जिसमें हमने पीस कर तैयार किया था मसाला, उसमें डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच thandai powder और डाल रही हूँ टू हंड्रेड फिफ्टी एम एल ठंडा दूध। आप चाहें तो इसमें आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। आप स्वाद अनुसार चीनी डालें तो मैं यहाँ तीन बड़ा चम्मच चीनी डाल रही हूँ। तो मसाले और चीनी के मिलने तक इसे विस्क करें। तो देखिए हमारा ठंडाई तैयार है। अब इसे सर्व करते हैं। तो thandai masala एक बार तैयार कर लें, फिर इसे एयरटाइट डब्बे में रखकर फ्रीजर में महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी ठंडाई पीने का दिल करे तो इसे बनाकर आप इंजॉय कर सकते हैं बिना झंझट के। तो आपने रेसिपी देख ली, फटाफट से चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए। अपने कमेंट्स को लिखना और शेयर करना ना भूलिए।